दोस्तों नमस्कार। दोस्तों श्रीदेवी का निधन आखिर क्यों हुआ? दोस्तों Bollywood और टॉलीवुड पर अपनी अदाकारी का लोहा बनाने वाली श्रीदेवी के निधन से पूरा फिल्म जगत सदमे में है। श्रीदेवी को Bollywood का पहला फीमेल सुपरस्टार भी कहा जाता है। हिंदी फिल्म जगत में हबा हवाई गर्ल के नाम से मशहूर रही श्री अब हमारे बीच नहीं है। जी हाँ, शनिवार रात करीब 11 बजे उन्हें हार्ट अटैक आया और उनका निधन हो गया। सूत्रों के मुताबिक उनकी मौत हार्ट अटैक की वजह से हुई है। श्रीदेवी के निधन की खबर मिलने के बाद मुंबई स्थित उनके घर पर लोग जमा होना शुरू हो गए हैं। दोस्तों आपको बता दें कि श्रीदेवी अपने परिवार के साथ दुबई में एक शादी में शामिल होने के लिए गई थी, जहां उनका आकस्मिक निधन हो गया। मौत के वक्त उनके पति बोनी कपूर और बेटी खुशी उनके साथ थी। शादी में पूरा बच्चन परिवार भी मौजूद था। उनकी बड़ी बेटी जानवी उनके साथ दुबई नहीं जा सकी थी। रिपोर्ट के मुताबिक वो किसी शूटिंग में व्यस्त थी। दरअसल जल्दी श्रीदेवी की बड़ी बेटी जानवी की डेब्यू फिल्म धड़क रिलीज होने वाली थी, लेकिन श्रीदेवी अपनी बेटी की ये फिल्म नहीं देख पाई। दोस्तों बोनी कपूर की पहली पत्नी मोना की तरह ही श्रीदेवी भी एक मामले में दुर्भाग्य रही। बोनी कपूर की पहली पत्नी मोना शौरी कपूर की मौत भी उनके बेटे अर्जुन कपूर की डेब्यू फिल्म इश्कजादे रिलीज होने से पहले हो गई थी। सूत्रों के मुताबिक श्रीदेवी के देवर बोनी कपूर के भाई संजय कपूर शनिवार को दुबई से मुंबई पहुंचे थे, लेकिन उन्हें वापस आकर श्रीदेवी के हार्ट अटैक की खबर मिली, जिसके बाद वो वापस दुबई लौट गए। दोस्तों श्रीदेवी के निधन की खबर सुनकर हर कोई हैरान है। फैंस सहित पूरा Bollywood सदमे में है। श्रीदेवी के निधन के बाद अंधेरी में उनके घर के बाहर भारी तादाद में रात से ही उनके फैंस जमा हो गए हैं। मुंबई पुलिस ने श्रीदेवी के घर के बाहर की सुरक्षा बढ़ा दी है। श्रीदेवी की मौत की खबर से पूरा Bollywood दुखी है। फैंस का कहना है कि वो ये सुनकर अभी भी शॉक्ड है और उन्हें यकीन नहीं हो रहा है कि श्रीदेवी अब हमारे बीच नहीं रही। दोस्तों पीएम मोदी ने भी श्रीदेवी के आकस्मिक निधन पर शोक जताया है। दोस्तों आपको बता दें कि सदी के महानायक अमिताभ बच्चन ने लिखा, न जाने क्यों एक अजीब सी घबराहट हो रही है। प्रियंका चोपड़ा ने लिखा, मेरे पास शब्द नहीं है, जिन्हें उनसे प्यार था उनके लिए मैं शोक प्रकट करती हूँ। दोस्तों श्रीदेवी आखिरी फिल्म मॉम थी जो पिछले साल 2017 में आई थी। इसे रवि उदयभान ने डायरेक्ट किया था और प्रोड्यूसर थे श्रीदेवी के पति बोनी कपूर। फिल्म में श्रीदेवी के साथ अक्षय खन्ना और नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने भूमिका निभाई थी। तो दोस्तों अभी तक के लिए इतना ही। धन्यवाद।